घर्षण एक अनिवार्य बल, friction and essential force, chapter number twelve है। क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि फर्श पर लुढ़कती गेंद एक समय बाद रुक जाती है? सिर्फ गेंद ही नहीं बल्कि कोई भी वस्तु जब किसी अन्य वस्तु के पृष्ठ पर गति कर रही होती है तो वह विस्थित तो वह स्थिति में भी मंद हो जाती है। जब उस पर जब उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया हो अंततः वह रुक जाती है। केले के छिलके पर पाँव पड़ते ही हम क्यों फिसल जाते हैं? किसी चिकने तथा गीले सतह पर चलाना क्यों मुश्किल हो जाता है? ऐसा क्यों होता है? आइए एक एक्सपेरिमेंट द्वारा इसे जानने का प्रयास करते हैं। एक्सपेरिमेंट वन, किसी वस्तु जैसे ईंट, डस्टर, पेंसिल, बॉक्स इत्यादि के किताब आदि को समतल दर्पण पर ढकेलिए। आप क्या अनुभव करते हैं? इसी क्रिया को दूसरी दिशा में दोहराइए। आप यह वस्तु कुछ दूरी तक जाने के बाद रुक जाती है। आप सोचिए ऐसा क्यों होता है? वस्तु को रोकने के लिए कोई बल विपरीत दिशा में कार्यरत है, इसी बल को घर्षण बल कहते हैं। आप यदि दाईं दिशा में बल लगाते हैं तो बाईं दिशा में घर्षण बल कार्य करता है। अगर बाईं दिशा में बल लगाते हैं तो घर्षण बल दाईं दिशा में कार्य करता है। दोनों स्थितियों में दो, दोनों स्थितियों में घर्षण बल कार्य करता है तथा आरोपित बल का विरोध करता है। उपरोक्त क्रियाकलापों में घर्षण बल वस्तु तथा फर्श के पृष्ठों के बीच कार्य करता है। क्या सभी क्या सभी पृष्ठों पर समान घर्षण बल लगता है? क्या यह पृष्ठों के चिकनेपन पर निर्भर करता है? आइए इस क्रियाकलापों के द्वारा जानने की कोशिश करते हैं। घर्षण को घर्षण को प्रभावित घर्षण को प्रभावित करने वाले कारक हैं। एक्सपेरिमेंट टू, किसी ईंट के चारों ओर एक डोरी बांधिए, कमानीदार तुला द्वारा ईंट को खींचिए। आपको कुछ बल लगाना पड़ता है। जैसे ही ईंट गति करना आरंभ करे, कमानीदार तुला स्प्रिंग बैलेंस का पठन नोट कीजिए। इससे आपको घर्षण बल का माप प्राप्त होगा जो ईंट तथा फर्श के पृष्ठों के बीच कार्यरत है। ईंट पर ईंट पर आप पॉलीथीन लपेटिए और क्रियाकलाप एक्सपेरिमेंट को दोहराइए। क्या आप उपरोक्त दोनों स्थितियों में कमानीदार तुलना को तुलना के पाठ्यांकों पाठ्यांकों में अंतर अंतर पाते हैं? इस अंतर का क्या कारण है? इस अंतर का क्या कारण है? जूट या मलमल का टुकड़ा ईंट पर लपेटकर इस एक्सपेरिमेंट को दोहराइए। आपने क्या पाया? इन तीनों स्थितियों में संपर्कित पृष्ठों की प्रकृति बदल जाती है, अतः कार्यरत घर्षण बल का मान बदल जाता है। घर्षण संपर्क की पृष्ठ की अनियमितता के कारण होता है। दो पृष्ठों की अनियमितता एक दूसरे के भीतर धंस जाती है, जिसके कारण उनमें अंतर्बंधन इंटरलॉकिंग उत्पन्न होती है। इस अंतर्बंधन पर पार पाने के लिए कुछ बल लगाना पड़ता है, जो घर्षण बल का कारण है। घर्षण का दूसरा कारण दोनों के पृष्ठ पर स्थित परस्पर आकर्षण बल भी है। खुरदरी सतहों खुरदरी सतहों पर ये अनियमितताएं अधिक होती है, जिस कारण घर्षण अधिक होता है।
कमानीदार तुला। कमानीदार तुला एक ऐसा यंत्र है जिसके द्वारा किसी वस्तु पर लगने वाले बल को मापा जाता है। इसमें एक कुंडलित कमानी होती है जिसमें बल लगाने पर इसका फैलाव होता है। कमानी के इस फैलाव के माप इसके आंशिक पैमाने पर चलने वाले संकेतक द्वारा की जाती है। पैमाने के पाठ्यांक द्वारा बल का परिमाण मिलता है। घर्षण मुख्यतः दो कारकों पर निर्भर करता है, सतह एवं वस्तु के संपर्क पृष्ठ की प्रकृति पर, वस्तु के भार पर। इसे समझने के लिए एक एक्सपेरिमेंट करते हैं, कीजिए। एक्सपेरिमेंट थर्ड, आवश्यक सामग्री दो एक समान गेंद। दोनों गेंदों में से पहली गेंद सीमेंट से बने चिकने फर्श पर फेंकिए तथा दूसरी गेंद को उसी समान बल से सीमेंट से बने खुरदरे फर्श पर फेंकिए। क्या गोंद, क्या दोनों गेंदों के द्वारा तय की दूरी एक समान है? आप देखेंगे कि चिकने फर्श पर फेंकी गई गेंद अधिक दूरी तय करती है। क्या आप इसका कारण बता सकते हैं? सीमेंट के चिकने फर्श पर गेंद का घर्षण कम होने के कारण गेंद अधिक दूरी तय करती है। सीमेंट के खुरदरे फर्श पर गेंद का घर्षण ज़्यादा होने के कारण गेंद कम दूरी तय करती है। आवश्यक सामग्री मध्यम आकार की पुस्तकें। Experiment four, experiment experiment four, experiment four. चित्र के अनुसार भूमि पर एक पुस्तक रखिए और उसे धक्का लगाइए। उस पुस्तक के ऊपर एक पुस्तक और रख दीजिए और धक्का लगाइए। फिर उसके ऊपर कुछ और वस्तु, कुछ और पुस्तक रख कर धक्का लगाइए। आपने क्या अनुभव किया? जैसे जैसे पुस्तक के ऊपर पुस्तकों की संख्या बढ़ता, बढ़ाते जाए, बढ़ाते जाते हैं, वैसे वैसे अधिक बल लगाना पड़ता है। वस्तु का वजन बढ़ने पर उस पर लगने वाले घर्षण बल का मान भी बढ़ जाता है। क्या ऐसी स्थिति में, क्या ऐसी स्थिति हमें ढलान में भी देखने को मिलती है? एक्सपेरिमेंट फाइव, एक टेबल, एक टेबल पर, एक टेबल पर ईंटों के सहारे अथवा किसी अन्य सामान के सहारे लकड़ी के तख्ते या कार्डबोर्ड का प्रयोग कर एक समतल सतह बनाइए। समतल सतह के एक निश्चित बिंदु पर एक से पेंसिल सेल को लुढ़काइए। सेल द्वारा टेबल पर तय की गई दूरी को नोट कीजिए। अब कपड़ा या बालू की पतली परत समतल सतह पर बिछाकर क्रिया को दोहराइए। आप देखेंगे कि सेल द्वारा खाली टेबल पर तय की गई दूरी कपड़ा बिछाने पर तय की गई दूरी से ज़्यादा है। सेल द्वारा तय की गई दूरी बालू की पतली परत बिछाने पर और घटती है। अतः इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी उस सतह की प्रकृति पर निर्भर करती है जिस पर वस्तु चलती है। सोचिए कौन सा कार्य आसान है, किसी रुकी हुई वस्तु को गतिशील करना या किसी गतिशील वस्तु को उसी दिशा में सरकाना। किसी रुकी हुई वस्तु को गति करने में लाने के दौरान उत्पन्न होने वाले होने घर्षण वाले पर पार पाने वाले पाने के लिए वस्तु पर लगाया जाने वाला बल स्थैतिक घर्षण का माप होता है। इसके विपरीत किसी वस्तु को उसी चाल से गतिशील रखने के लिए आवश्यक बल उसके सर्पी घर्षण का माप होता है। जब वस्तु सरकना आरंभ कर देती है तो उसके पृष्ठ के संपर्क बिंदुओं को उतना समय नहीं मिल पाता कि वे सतह के संपर्क बिंदुओं में धंस सके।
अतः सर्पीय घर्षण स्थैतिक घर्षण से कुछ कम होता है। घर्षण हानिकारक घर्षण हानिकारक परंतु अनिवार्य। वर्षा ऋतु में कीचड़े कीचड़ वाले रास्ते पर चलते हुए हम फिसल कर गिर सकते हैं, ऐसा क्यों? पृष्ठ चिकना होने के कारण उसमें घर्षण बल कम हो जाता है। इसी तरह जल से भरे गिलास की बाहर दीवार पर तले तेल की पतली परत लगी हो तो गिलास फिसल कर गिर जाता है। जरा सोचिए, यदि घर्षण ना हो तो क्या आपका गिलास को पकड़ पकड़े रखना संभव हो, हो पाएगा? घर्षण ना हो तो पेन अथवा पेंसिल से हम लिख नहीं सकते। आपके शिक्षक जब श्यामपट्ट के जब श्यामपट्ट के खुरदरे पृष्ठ पर चौक से लिखते हैं तो खुरदरा तल चौक के कुछ कणों को उतार देता है, जो उतार देता है जो श्यामपट्ट जो श्यामपट्ट से चिपक जाते हैं। इस प्रकार इस प्रकार लिखावट दिखाई देती है। सड़क तथा वाहनों के टायरों के बीच यदि घर्षण बल ना होता तो ना वाहनों की गति शुरू की जा सकती थी, ना ही उन्हें रोका जा सकता था और ना ही दिशा में परिवर्तन किया जा सकता था। किसी वस्तु को यदि गतिमान कर दिया जाए तो वह कभी भी कभी नहीं रुकेगी। यदि वहाँ घर्षण ना हो, धागे में आप गांठ नहीं बाँध पाएँगे। घर्षण के बिना किसी भवन का निर्माण नहीं हो सकता। इसके विपरीत घर्षण हानिकारक भी है। घर्षण के कारण वस्तुएँ घिस जाती हैं, जैसे पेंच, बॉल, बेयरिंग अथवा जूते को शोल। आपने गाड़ियाँ एवं साइकिलों के घिसे हुए टायरों को देखा होगा। घर्षण से ऊष्मा भी उत्पन्न होती है। कुछ देर तक अपनी हथेलियों को तेजी से एक दूसरे के साथ रगड़िए। आप क्या महसूस करते हैं? आप क्या महसूस करते हैं? माचिस, आप माचिस की तीली को जब किसी खुरदरी सतह पर रगड़ते हैं तो वह आगे पकड़ कर पकड़ लेती है। आपने बम में सफ़र करते हुए, आप बस में सफ़र करते हुए ध्यान दिया होगा कि इंजन जब गर्म हो जाता है तब रेडिएटर में पानी डालते हैं। आप ऐसे बहुत से उदाहरण दे सकते हैं, आप ऐसे बहुत से उदाहरण दे सकते हैं जिनमें घर्षण द्वारा ऊष्मा उत्पन्न होती है। मशीनों के चलने से घर्षण द्वारा उत्पन्न ऊष्मा के कारण बहुत अधिक ऊष्मा नष्ट हो जाती है। घर्षण बल दैनिक जीवन की एक महत्वपूर्ण घटना है। घर्षण बल कुछ मामलों में उपयोगी है जो आवश्यक है, परंतु दूसरे मामलों में हानिकारक है जिसे हम कम करना चाहेंगे। घर्षण बल के कारण यंत्रों में ऊष्मा उत्पन्न होती है, जिससे टायर एवं मशीनें गर्म हो जाती हैं और घिस जाती है। इससे मशीनें की कार्य क्षमता घट जाती है। क्या आप जानते हैं, क्या आप अपने दैनिक जीवन की कुछ घटनाएँ बता सकते हैं या जहाँ घर्षण लाभदायक होता है? घर्षण बल लाभदायक है। घर्षण बल बिना फिसले चलने में मददगार होता है। सभी तरह के वाहन घर्षण बल के कारण ही बिना फिसले नियंत्रण में रहते हैं। हम किसी वस्तु को इस बल के कारण ही हाथ से पकड़ सकते हैं।
घर्षण बढ़ाना तथा घटाना। आइए घर्षण को कम करने के उपायों पर चर्चा करते हैं। आप कैरम बोर्ड पर महीन पाउडर क्यों छिड़कते हैं? आप जानते होंगे कि दरवाजे, खिड़की के कब्जों में तेल की कुछ बूंदें डालते हैं तो वे आसानी से घूमने लगते हैं। मशीनों में ग्रीस या तेल डालकर साइकिल तथा मोटर मैकेनिक मिस्त्री मशीन में होने वाले घर्षण को कम करता है। क्या आप किसी पृष्ठ पर स्नेहक या तेल का उपयोग करके घर्षण को कम कर सकते हैं? घर्षण कभी भी पूर्णतः समाप्त नहीं किया जा सकता, क्योंकि नहीं, क्योंकि कोई पृष्ठ पूर्णतः चिकना नहीं होता। पहिए घर्षण को कम कर दे, कर देते हैं। पहिया गाड़ी आप सही, आप सभी ने अवश्य देखा होगा, जिसकी देखी होगी, जिसके ऊपर एक बच्चा बैठता है तथा उसको खींचकर खेलता है। रोलर चढ़ी हुई अटैची तथा अन्य भारी सामान, जनरेटर, मिक्सचर मशीन इत्यादि को आप आसानी से खींचकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जा सकते हैं। एक्सपेरिमेंट सिक्स, बाँस की कुछ एक समान कमाची लीजिए, इन्हें एक दूसरे के समांतर मेज पर रखिए, एक मोटी किताब इनके ऊपर रखिए। आप पुस्तक को ढकेलिए, आप देखेंगे कि पुस्तक के गतिशील होने पर कमाची भी लुढ़कती है। कमाची की इस प्रकार की गति को लोटनिक गति कहते हैं। क्या आप महसूस करते हैं कि पुस्तक को सरकाने की बजाय इस प्रकार गतिशील करने की घर्षण कम होता है? एक वस्तु किसी वस्तु, एक वस्तु किसी वस, किसी दूरी, किसी दूसरी वस्तु के पृष्ठ पर लुढ़कती है तो उसकी गति के प्रतिरोध को लोटने की, लोटने के घर्षण कहते हैं। लोटन घर्षण को कम कर देता है। किसी वस्तु को दूसरी वस्तु पर सरकाने की तुलना में लोटना, लोटन कराना हमेशा हमेशा आसान होता है। इसलिए रोलर जड़ा जड़ा सामान खींचना खींचना सुविधाजनक होता है। क्या आप बता सकते हैं कि पहिए का आविष्कार मानव जाति के महानतम खोजों में क्यों शुमार किया जाता है? लोटनी घर्षण सर्पी घर्षण से कम होता है, इसलिए अधिकांश मशीनों में बॉल बेयरिंग के उपयोग द्वारा घर्षण को लोटन में प्रतिस्थापित किया जाता है। टेबल टेबल पंखों, छत के पंखों तथा साइकिलों में ध्रुव तथा नाभि के बीच बेरिंग बेरिंग का उपयोग इसके सामान्य उदाहरण है। आपने कागज की नाव एवं कागज का हवाई जहाज बनाया होगा, दोनों में क्या समानता दिखाई देती है? क्या उसकी, क्या उनकी बनावट से भी घर्षण कम किया जा सकता है? तरल घर्षण। आप जानते हैं कि वायु बहुत ही हल्की तथा विरल होती है, फिर भी इससे होकर गति करने वाली वस्तुओं पर वायु घर्षण बल लगाती है। इसी तरह इसी तरह पानी में अन्य वस्तु के चलने पर भी घर्षण बल लगती है। गैसों तथा द्रवों को विज्ञान में विज्ञान में एक ही नाम तरल दिया गया है। किसी तरल पदार्थ पर लगने वाला लगने वाला घर्षण बल उसकी सतह के सापेक्ष गति पर निर्भर करता है। घर्षण बल वस्तु की आकृति, तुलना तथा तरल की प्रकृति पर भी निर्भर करता है पर भी निर्भर करता है। क्या हवा में उड़ने वाले पक्षी तथा पानी में तैरने वाले जंतुओं को देखकर आज वर्तमान समय के हवाई जहाज, नौका एवं पानी के जहाज बनाए गए?